नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. Haryana panchayat चुनाव को लेकर अपडेट, हाईकोर्ट में अब इस दिन होगी सुनवाई। Haryana पंचायत चुनाव को लेकर पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट ने सुनवाई की तारीख अपडेट कर दी है। हाईकोर्ट में अब 25 अप्रैल 2022 को मामले में सुनवाई की जाएगी। बता दें कि ठीक एक दिन पहले यानी मंगलवार को भी हाईकोर्ट में सुनवाई होनी थी, लेकिन आरक्षण के प्रावधान के खिलाफ दायर याचिकाओं पर हाईकोर्ट ने सत्रह अप्रैल के बाद सुनवाई करने का आदेश दिया था। हाईकोर्ट के जजों का कहना था कि वह इस मामले में अब बैसाखी की छुट्टियों के बाद ही सुनवाई करेंगे। अब पच्चीस अप्रैल की तारीख निर्धारित कर दी गई है। रजिस्ट्रेशन किया हो न किया हो, सभी किसानों का एक एक दाना खरीदे सरकार, कुमारी शैलजा का बड़ा बयान। Haryana कांग्रेस अध्यक्ष कुमारी शैलजा ने कहा कि फसल खरीद शुरू होने से एकदम पहले प्रदेश की भाजपा जजपा गठबंधन सरकार ने किसानों को परेशान करने के लिए एक और सरकारी साजिश रचनी शुरू कर दी है। फसल का डेटा मिसमैच के बहाने प्रदेश सरकार मेहनत से तैयार फसल को खरीदने से बचना चाहती है और इसलिए ही यह सब षड्यंत्र रचा जा रहा है। कांग्रेस पार्टी प्रदेश सरकार से मांग करना चाहती है कि चाहे किसी भी किसान ने रजिस्ट्रेशन करवाया हो या फिर ना करवाया हो, उन सभी का एक एक दाना खरीदने की ज़िम्मेदारी ली जाए। कुमारी शैलजा ने कहा कि एक अप्रैल से गेहूँ की खरीद शुरू होने वाली है, वहीं मंडियों में फ़सल आनी शुरू हो चुकी है। इसके लिए किसानों ने समय पर मेरा फ़सल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन भी करवा दिया था, लेकिन प्रदेश सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी रही। अब जब फ़सल खरीद का समय आ चुका है तो इस पोर्टल पर तीन लाख उनासी हज़ार किसानों के डेटा की मिसमैच का बहाना बनाया जा रहा है। Haryana कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा है कि इतने महीने तक सरकार ने इस डेटा की जाँच क्यों नहीं करवाई? अगर इस डेटा की पहले ही जाँच की जाती तो ऐन वक्त पर किसानों के लिए इस तरह की दिक्कत खड़ी नहीं होती और वे आसानी से अपनी फ़सल को मंडी में लाकर बेच सकते थे। जहाँ सजा काट रहा है गुरमीत राम रहीम, वहाँ सफ़ाई महाअभियान चलाएँगे डेरा सच्चा सौदा श्रद्धालु। डेरा सच्चा सौदा की साथ संगत तीन अप्रैल को रोहतक में सफ़ाई महाअभियान चलाएगी, जिसमें करीब 10 लाख श्रद्धालुओं के भाग लेने की आशंका जताई जा रही है। बता दें कि इससे पहले डेरा श्रद्धालुओं ने छह मार्च को गुरुग्राम में सफ़ाई अभियान चलाया था। फरलो मिलने पर डेरा प्रमुख गुरमीत राम रहीम गुरुग्राम में ही इक्कीस दिन रहकर आया था, जिसके बाद वहाँ सफ़ाई अभियान चलाया गया। अब डेरा सच्चा सौदा की साथ संगत रोहतक शहर में गंदगी साफ़ करेगी। आपको बता दें कि कई मामलों में सजा मिलने के बाद गुरमीत राम रहीम रोहतक की सुनारिया जेल में बंद है। इससे पहले डेरा सच्चा सौदा के साथ संगत देश की राजधानी दिल्ली, जयपुर, कोटा, गुरुग्राम, सरसा, जोधपुर, होशंगाबाद, पुरी, उड़ीसा, हिसार, ऋषिकेश, गंगाजी व हरिद्वार, अजमेर, पुष्कर, रोहतक, फरीदाबाद, नरेला, दिल्ली, करनाल, कैथल, नोएडा, नई दिल्ली, सीकर, राजस्थान, अलवर, दौसा, सवाईमाधोपुर, राजस्थान, श्योपुर, मध्य प्रदेश, टोंक, राजस्थान, मुंबई, पानीपत सहित देश के बड़े शहरों में तैंतीस सफ़ाई महाअभियान चला चुकी है। बड़ी खबर, नियम एक सौ चौंतीस ए को Haryana सरकार ने किया खत्म, अब निजी स्कूलों में नहीं होगा फ्री एडमिशन। Haryana सरकार ने नियम एक सौ चौंतीस ए को खत्म कर दिया है, अब गरीब बच्चों को निजी स्कूल में फ्री में दाखिला नहीं मिल पाएगा। आपको बता दें कि इस नियम के तहत प्राइवेट स्कूलों को 10 प्रतिशत सीट रिजर्व रखनी होती थी। इस क्रम में विधिवत इसका नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है। निजी स्कूल संचालकों ने इसका दिल खोलकर स्वागत किया है, क्योंकि इसके विरुद्ध आवाज उठाते हुए पंजाब Haryana हाईकोर्ट भी पहुँच गए थे।
Haryana में आंगनबाड़ी केंद्रों में शुरू होंगे चार हज़ार प्ले स्कूल, एक अप्रैल से शुरू होगा दाखिला। खेल खेल में सीखने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देने और स्कूलों में शत प्रतिशत बच्चे पहुँच सके, इस लक्ष्य पर महिला एवं बाल विकास विभाग ने कदम बढ़ा दिए हैं। Haryana में एक अप्रैल से चार हज़ार आंगनबाड़ी केंद्र प्ले स्कूल की तर्ज पर अपनी गतिविधियाँ शुरू करने जा रहे हैं। इसके लिए मुख्यालय से लेकर फील्ड स्तर पर योजना को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इकतीस मार्च को प्रदेश के सभी प्ले स्कूल पर स्कूल रेडीनेस मेले आयोजित किए जा रहे हैं, जिसमें अभिभावकों को तीन से लेकर पाँच साल के बच्चे की प्ले स्कूल में जाने की अहमियत पर जागरूक किया जाएगा और साथ ही अधिक से अधिक पंजीकरण करने भी सुनिश्चित किए जाएँगे। डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम ने डेरा प्रबंधन में बड़ा बदलाव किया है। राम रहीम ने प्रबंधन को लेकर बड़ा फैसला किया है कि अब डेरे की आधिकारिक तौर पर कमान डॉक्टर पी आर नैन को सौंपी गई है, जबकि चेयरमैन रही विपासना इंसा को प्रबंधन से बाहर कर दिया है। डेरा मुखी के जेल में जाने के बाद सच्चा सौदा का संचालन प्रबंध समिति कर रही है। अभी तक इसके चेयरमैन विपासना इंसा थी, लेकिन वह करीब दो साल से बीमार है और इलाज करवा रही है। ऐसे में डेरे का प्रबंधन कार्य प्रभावित हो रहा था। डेरा मुखी के जेल में होने के कारण बदलाव भी संभव नहीं था। बता दें कि सात फरवरी को डेरा मुखी इक्कीस दिन की फरलो पर बाहर आया था। उसने इस समय का सदुपयोग किया और डेरा मुखी ने परिवार के साथ साथ डेरा प्रबंधन को लेकर कई महत्वपूर्ण फैसले भी लिए। फरलो नियम के अनुसार डेरा मुखी छुट्टी के दौरान न तो बाहर किसी से मिल सकता था और न ही अनुयायियों को संबोधित कर सकता था। इसलिए नई घोषणा और बदलाव की सूचना अनुयायियों को देने के लिए नया रास्ता चुना गया। फरलो अवधि खत्म होने पर डेरा मुखी वापस जेल गया तो वहाँ से छब्बीस मार्च को पत्र लिखा और इसे जेल प्रशासन की मोहर के साथ इस पत्र में अपने लिए गए फैसलों पर भी मोहर लगवा ली। मेरा सौभाग्य है कि मुझे लगभग 12 से 13 साल बाद दादा रामविलास शर्मा के महेंद्रगढ़ आवास पर आने का मौका मिला। 12-13 साल पहले जब यहाँ पर चुनाव था, तब रामविलास शर्मा बीमार थे। मैं उनका हालचाल जानने यहाँ आया था। तब उनके पुत्र गौतम शर्मा के साथ गांव-गांव गली-गली चुनाव प्रचार में घूमे थे। ये सब बातें Haryana के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने पूर्व शिक्षा मंत्री रामविलास शर्मा के आवास पर कही। इस मौके पर जयराम सदन महेंद्रगढ़ में ब्राह्मण समाज, सैनी समाज, राजपूत समाज, यादव समाज, धानक समाज, हरिजन समाज सहित अनेकों समाज के लोगों ने उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला को सम्मान के रूप में पगड़ी पहनाकर स्वागत किया। पूर्व मंत्री रामविलास शर्मा द्वारा महेंद्रगढ़ विधानसभा क्षेत्र में ग्यारह गौशालाओं में गायों के लिए टीन शेड, पानी व अन्य व्यवस्था की मांग पर बोलते हुए उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा कि रामविलास जी, आप दो या तीन अप्रैल को चंडीगढ़ आएँगे। आप जहां जहां गौशालाओं में पानी, टीन शेड या अन्य कोई व्यवस्था की कमी है, लिख कर ले आना, मैं साइन कर दूंगा। मेरे लिए बड़े सौभाग्य की बात होगी कि मुझे गौ सेवा करने का अवसर मिलेगा। उन्होंने कहा कि गौ सेवा कभी व्यर्थ नहीं जाती, मनुष्य को अपने जीवन का सुधार करने के लिए गौ सेवा अवश्य करनी चाहिए। टोल टैक्स की दरों में भारी बढ़ोतरी वापस हो, सुरजेवाला का बड़ा बयान। वरिष्ठ कांग्रेस नेता और पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला ने राष्ट्रीय और राज्य मार्गों में टोल टैक्स की दरों में भारी बढ़ोतरी का विरोध करते हुए इन्हें तुरंत वापस लेने की मांग की है। एक अहम खुलासा करते हुए श्री सुरजेवाला ने बताया कि बढ़ती महंगाई व हर रोज हो रही पेट्रोल डीजल मूल्य वृद्धि के बीच जनता पर Haryana में सभी टोल रोड पर टोल टैक्स वृद्धि के रूप में एक और मार पड़ने जा रही है, जिसके कारण Haryana में एक अप्रैल से सफर करना महंगा हो जाएगा। उन्होंने बताया कि कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस वे और कुंडली गाजियाबाद पलवल हाईवे के साथ साथ सभी राष्ट्रीय और राज्य राजमार्गों पर चलने वाले विभिन्न वाहनों के लिए दरें 10 से लेकर 18 प्रतिशत तक बढ़ा दी गई है, जिससे कार जीप के साथ साथ बस, ट्रक, कैंटर का भाड़ा भी बढ़ जाएगा। Haryana रोडवेज कर्मियों की हड़ताल के बाद बड़ी कार्रवाई, पाँच जिलों की जीएम चार्जशीट, पाँच हजार सात सौ पचास कर्मियों का कटेगा वेतन। Haryana सरकार ने रोडवेज कर्मचारियों की हड़ताल के बाद बड़ी कार्रवाई की है। राज्य सरकार ने रोडवेज कर्मचारियों की हड़ताल के दौरान पाँच जिलों में व्यवस्था बनाए रखने में नाकाम रहे रोडवेज महाप्रबंधकों को चार्जशीट कर दिया है। इसके साथ ही हड़ताल में शामिल करीब सत्तावन सौ पचास रोडवेज कर्मचारियों के वेतन भी काटे जाएंगे। Haryana सरकार ने रोडवेज महाप्रबंधकों को चार्जशीट किया है। उनमें हिसार रोडवेज के महाप्रबंधक एस सी एस राहुल मित्तल, फरीदाबाद के जीएम राजीव नागपाल, सिरसा के आर एस पूनिया, पलवल के सुरेंद्र सिंह और चरखी दादरी के महाप्रबंधक देवदत्त शामिल हैं। इसके अलावा हड़ताल में शामिल 5750 रोडवेज कर्मचारियों का वेतन भी काटने की तैयारी है। राहुल गांधी की नसीहत का Haryana के कांग्रेसियों पर असर नहीं, अपनी राह चलते रहेंगे भूपेंद्र सिंह हुड्डा। कांग्रेस हाईकमान से मिली एकजुटता की नसीहत पर Haryana कांग्रेस के दिग्गज नेता खरे नहीं उतर पा रहे हैं। ये नेता कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के एकता के पाठ को कुछ दिन में ही भूल गए हैं। ऐसे में पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपनी राह चलते रहेंगे तो वहीं दूसरे नेता भी अपनी डफली अपना राग छेड़े हुए हैं। बता दें कि पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को मिली करारी हार के बाद पार्टी नेता राहुल गांधी ने पच्चीस मार्च को Haryana के ग्यारह प्रमुख नेताओं को दिल्ली में बुलाकर उनके साथ बैठक की थी। इस बैठक में राहुल के Haryana में कांग्रेस नेताओं की आपसी खींचतान पर चिंता जाहिर की थी और इसे खत्म करने को कहा था। राहुल गांधी ने इन नेताओं से साफ कहा था कि यदि वे एकजुट नहीं रहे और जनता के सामने भी एकजुट नहीं दिखे तो फिर Haryana में अगली सरकार का सपना पूरी करना आसान नहीं होगा। अपने निजी फीडबैक के आधार पर राहुल गांधी ने बैठक के दौरान यहां तक भी कहा था कि Haryana में कांग्रेस के नेता दो हज़ार चौबीस में एकजुट नजर नहीं आए तो पार्टी के हाथ में फिर सत्ता कभी नहीं आएगी। राहुल की इस नसीहत के बाद भी नेता प्रतिपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, प्रदेशाध्यक्ष कुमारी शैलजा, पूर्व मंत्री किरण चौधरी, कैप्टन अजय यादव सहित विधायक कुलदीप बिश्नोई ने एकजुट रहने का आश्वासन दिया था। Haryana में हिसार से via Tosham Badra Satnali Rewari national highway बनेगा। प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा कि हिसार से via Tosham Badra Satnali Rewari national highway बनने से प्रदेश में विकास के नए द्वार खुलेंगे। इसके साथ साथ इस हाईवे से दक्षिण Haryana का भी चहुमुखी विकास हो सकेगा। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री श्री नितिन गडकरी द्वारा स्वीकृति प्रदान की जा चुकी है। उन्होंने कहा कि ग्रामीण विकास के लिए सरकार के पास धन की कोई कमी नहीं है। गाँव में शहरों जैसी सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। Haryana के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने महेंद्रगढ़ में ताऊ देवीलाल पार्क में पूर्व उप प्रधानमंत्री जननायक ताऊ देवीलाल की सवा ग्यारह फुट ऊंची मूर्ति का अनावरण किया। डिप्टी सीएम ने कहा कि ताऊ देवीलाल जन जन के नायक हैं। उन्होंने कहा कि आज उस स्थान पर स्टैचू लगाया गया है जहां इमरजेंसी के दौर में चौधरी देवीलाल ने उन्नीस महीने की जेल काटी थी। डिप्टी सीएम ने अधिकारी को निर्देश देते हुए कहा कि इस पार्क को ऐसा बनाया जाए ताकि नारनौल, लोहारू, रेवाड़ी, दादरी व आसपास के अन्य लोग भी इसे देखकर गर्व महसूस कर सकें। उन्होंने कहा कि छह महीने के अंदर अंदर इस पार्क को पूरा करें ताकि जब इस पार्क का उद्घाटन करें तो यहाँ दरी बिछाने की आवश्यकता न पड़े। दुष्यंत चौटाला ने यह भी बताया कि नारनौल से दादरी तक फोर लेन बनाने का काम किया जा रहा है, जो कि ग्यारह महीने में बनकर तैयार हो जाएगा।
पंजाब में मान सरकार का बड़ा फैसला, प्राइवेट स्कूलों की फीस बढ़ाने पर तत्काल प्रभाव से रोक, यूनिफॉर्म और किताबें भी सभी दुकानों पर मिलेंगी। पंजाब में महँगी शिक्षा से परेशान अभिभावकों के लिए सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। सीएम भगवंत मान ने इसी सत्र से प्राइवेट स्कूलों की फीस बढ़ाने पर तत्काल प्रभाव से पाबंदी लगा दी है। इसके अलावा कोई भी प्राइवेट स्कूल बच्चों की किताबों और यूनिफॉर्म किसी भी खास दुकान के लिए खरीदने के लिए नहीं कहेगा। इसके लिए पंजाब सरकार जल्द ही पॉलिसी बनाकर जारी करेगी। सीएम मान ने कहा कि शिक्षा महँगी होने की वजह से आम लोगों की पहुँच से दूर हो गई है। अभिभावकों को मजबूरी में बच्चों को स्कूल से हटाना पड़ रहा है, उनसे काम करवाना पड़ रहा है। ऐसा नहीं तो फिर वह बच्चों को ऐसी एजुकेशन दिलाने को मजबूर हो जाते हैं जो आगे चलकर किसी भी काम की नहीं आती। इसलिए पंजाब सरकार ने शिक्षा से जुड़े दो बड़े फैसले लिए हैं। पंजाब के प्राइवेट स्कूलों को तत्काल प्रभाव से आदेश कर दिए हैं कि वह इस सत्र में एक रुपया भी एडमिशन फीस नहीं बढ़ाएँगे। अभिभावकों, स्कूल प्रिंसिपल और उनके मालिकों से बैठकर बातचीत के बाद इसे पॉलिसी बनाएँगे। सीएम मान ने कहा कि कोई भी स्कूल यूनिफॉर्म और किताबों की खरीदी के लिए खास दुकान का पता नहीं बताएगा। उस इलाके की सभी दुकानों में यह सामान उपलब्ध करवाना होगा। यह माँ बाप की मर्जी है कि वह अपनी मर्जी से किताब और यूनिफॉर्म खरीदे। अगर किसी इलाके में किताब की बीस दुकानें हैं तो उन सभी पर यह सामान मिलना चाहिए। चुनाव में आप संयोजक अरविंद केजरीवाल और सीएम भगवंत मान ने राज्य के सरकारी स्कूलों को सुधारने का वादा किया था। इसके अलावा अच्छी और सस्ती शिक्षा भी दिलाने की बात कही थी। चुनाव में आपको 117 में से बानवे सीटें मिल गई, जिसके बाद शिक्षा को लेकर यह बड़े कदम उठाए गए हैं। चुनाव के बाद महँगे दिन पेट्रोल डीजल पर अस्सी अस्सी पैसे बढ़े। पाँच महीने पहले पाँच रुपए कम हुए थे, अब नौ दिन में पाँच रुपए साठ पैसे बढ़े। पेट्रोल डीजल के दाम बुधवार को नौ दिन में आठवीं बार बढ़ गए हैं। बुधवार को पेट्रोल डीजल पर अस्सी अस्सी पैसे की बढ़ोतरी की गई है। उपचुनाव के बाद चार नवंबर दो हज़ार इक्कीस को केंद्र ने पेट्रोल पर पाँच रुपए प्रति लीटर टैक्स घटाकर जो राहत दी थी, उसका असर अब खत्म हो चुका है, क्योंकि नौ दिन में पेट्रोल पाँच रुपए साठ पैसे महँगा हो गया है। अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में तेरह राज्यों की उनतीस विधानसभा और तीन लोकसभा सीटों पर उपचुनाव में भाजपा को उम्मीद के अनुसार नतीजे नहीं मिल पाए थे। उसके बाद पेट्रोल पर पाँच रुपए टैक्स घटा था। चुनाव के दौरान कंपनियों ने दाम नहीं बढ़ाए थे, इसलिए उसकी भरपाई अब शुरू कर दी गई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के नुकसान की भरपाई के लिए पेट्रोल डीजल की कीमत में पंद्रह से बीस रुपए का इजाफा करना होगा। इस लिहाज से देखें तो पेट्रोल डीजल की कीमत में अभी और अठारह रुपए की बढ़ोतरी हो सकती है। कम पढ़े लिखे आठवीं, दसवीं और बारहवीं पास कर चुके युवाओं के लिए सरकारी नौकरी हासिल करने का एक शानदार मौका आया है। असम सरकार ने सभी विभागों में ड्राइवर से लेकर लेखाकारों तक के छब्बीस हजार से ज्यादा पदों को भरने के लिए शुरुआत कर दी है। 28 मार्च को जारी एक अधिसूचना के अनुसार प्रदेश में सबसे बड़ा भर्ती अभियान शुरू किया गया है। बता दें कि बीजेपी ने विधानसभा चुनाव में एक साल के भीतर एक लाख नौकरियाँ देने का वादा किया था। अब सरकार इस प्रक्रिया को सबसे पारदर्शी तरीके से और तेजी से संचालित करते हुए दिखाई दे रही है। आवेदन की शुरुआत ग्यारह अप्रैल से होगी और तीस मई तक ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किए जाएँगे। जहाँ तक आयु सीमा की बात है तो जनरल कैंडिडेट की उम्र 18 साल से लेकर 40 साल के बीच होनी चाहिए। कैंडिडेट की आयु की गणना 1 जनवरी 2022 के अनुसार की जाएगी।
सरकारी नौकरी अपडेट, भारतीय रिजर्व बैंक में दो सौ चौरानवे पदों पर निकली भर्ती, उम्मीदवारों के लिए 18 अप्रैल है आवेदन की आखिरी तारीख। आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा अधिकारियों के पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू की गई है। उम्मीदवारों के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने आवेदन प्रक्रिया का लिंक 28 मार्च को एक्टिव कर दिया है। आरबीआई ने अधिकारियों के दो सौ चौरानवे पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। यह पद ग्रेड बी लेवल के हैं। सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों को न्यूनतम साठ फीसदी अंकों के साथ किसी भी विषय में ग्रेजुएशन होना चाहिए। वहीं केंद्रीय कर्मचारियों को सरकार की ओर से बड़ी खुशखबरी मिली है। कैबिनेट की मीटिंग में तीन परसेंट महंगाई भत्ते को बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई है। वहीं जनवरी और फरवरी 2022 का एरियर भी मिलेगा। नया महंगाई भत्ता एक जनवरी 2022 से लागू होगा। केंद्रीय कर्मचारियों को फिलहाल इकतीस परसेंट डीए मिलता है, इसे तीन परसेंट बढ़ाकर चौंतीस परसेंट कर दिया गया है। काम की बात, आधार और पैन कार्ड को लिंक करने के लिए अब एक दिन का समय नहीं कराने पर जुर्माना भी लगेगा। मार्च 2023 के बाद पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ सोने चांदी के भाव में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। 10 ग्राम सोने पर सौ रुपए की गिरावट दर्ज की गई है। वहीं चांदी की बात करें तो आठ सौ रुपए सस्ती हो गई है। 22 कैरेट 10 ग्राम सोने का भाव सौ रुपए टूटकर सैंतालीस हजार छह सौ पचास रुपए हो गया है। वहीं चौबीस कैरेट दस ग्राम सोने का भाव इक्यावन हजार नौ सौ अस्सी रुपए है। बात करें चांदी की तो एक किलोग्राम चांदी पर आठ सौ रुपए की गिरावट दर्ज की गई है। इसी के साथ चांदी सड़सठ हजार दो सौ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।